नमस्कार में हुनी विद्धा यूपी में इस वक्त दो लोग आक्शन में हैं एक योगी जी और दूसरी उनकी पुलिस लेकिन एक और यूपी के बड़े नेता हैं जो की फिलहाल आक्शन में है नाम है आजम खान आजम खान ने रामपुर में हो रहे चुनाब के दौरान रोते हुए कहा कि हमने क्या गुना किया जिसकी सजा मिल रही है इतना कहना था कि आजम खान दौरा पीरित उस वक्त उनहीं की पार्टी में रही और अमर सिंग की करीबी माने जाने वाली जैप्रदा ने आजम के घड़ियाली आसों को लेकर कटाक्ष करते हुए हमला किया और कहा कि ये सताई हुई महिलाओ यानि की मेरा आजम खान को श्राप है जिसके बानगी अब आजम खान आप पर उतर रही है मतलब ये कि भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं ये कहावत आजम खान पर सटीक बैखती है क्यूंकि जब आजम खान मंत्री थे तो उनकी तूती बोलती थी और एक शेहनशा की हैसियत यूपी में रखते थे और जो चाहे वो करते थे और पुलिस को अपने इशारे पर घुमाते थे लेकिन सत्ता बगली हवा का रुख बदला अब वहीं पुलिस जो आजम के इशारे पर नाचती थी आज कल आजम को नचाती है और इसी तकलीफ और पीड़ा की बजह से रामपुर में बोलते हुए उन्होंने अपनी दास्तान सुनाई लेकिन उन्ही के द्वार पर पीड़े तेक महिला जैप्रदा ने मौके को लपकते हुए कहा कि आजम के पुराने कर्मों की सजा है और किसी महिला का श्राप लगा है इसी कड़ी में जैप्रदा ने आगे कहा कि वो मुझे अच्छी अभिनेत्री बताते थे लेकिन अब वो क्या कर रहे है आजम खान के खिलाब रामपुर स्थित जोहर युनिवर्सिटी के लिए किसानों की जमीन हडपने के कई मामले दर्च है आजम पर किताबे और बकरियां चुराने समेट असी से अधिक मामले दर्च है यहाँ पर एक बात बताते चैने कि इस बार लोगसभा चुनाव में रामपुर लोगसभा सीट से आजम खान के खिलाब बीजेपी ने जया प्रदा को चिकिट दिया था लेकिन जया प्रदा आजम खान से एक लाग से अधिक वोटों से हार गई जो भी हो विद्वानों का कहना है कि किसी के उपर हसना नहीं चाहिए नहीं तो वो एक ना एक दिन आपके उपर भी पढ़ सकता है और शायद यही जया प्रदा कह रही है